करो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं फॉलो अप और इस वक्त बड़ी खबर यही है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को एक बार फिर से ईडी ने सम्मन कर दिया है। आप सभी को पता है कि इससे पहले भी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को एक बार समन किया गया था और जिस दिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पूछताछ के लिए बुलाया गया था, उसके दूसरे दिन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपने आवास के बाहर सड़क पर एक मंच बनाया था और उस मंच के सामने सैकड़ों हजारों की संख्या में झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता पहुंचे थे। उससे पहले झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता मोराबादी मैदान में जुटे थे और वहां से पैदल चलते हुए मुख्यमंत्री आवास तक पहुंचे थे। लेकिन इस जो जो कार्यकर्ता वहां पर जुटे थे उसे संबोधित करने के बाद शाम तक मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की तरफ से ईडी को बताया गया कि भाई तीन सप्ताह का जो है हमें समय चाहिए, क्योंकि इस दौरान जो है हमारा कई कार्यक्रम पहले से निर्धारित था। लेकिन तीन सप्ताह का समय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को नहीं दिया गया और फिर से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को एक सम्मन दिया गया है और कहा गया है कि 17 तारीख को आप हर हाल में ईडी कार्यालय में उपस्थित होइए, आपसे पूछताछ होगी। और विशेष क्या जानकारी है जानेंगे हमारे साथ हमारे सहयोगी संजय हैं। संजय, 17 तारीख को पूछताछ के लिए बुलाया गया है, क्या ये आखिरी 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 समन होगा ईडी की तरफ से? उस दिन अगर सीएम नहीं जाते हैं तो कुछ हो सकता है?
नहीं, ये आखिरी समन नहीं है सनी, चूंकि इसके पहले एक बार समन दिया गया और आज जो जानकारी निकल करके आ रही है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को दोबारा ईडी ने समन जारी कर दिया है और समन में जो बातें कही गई है कि 17 नवंबर को आप ईडी दफ्तर आइए, लेकिन जब आप इस समन को पढ़ेंगे तो ये स्पष्ट है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जो आग्रह किया था ईडी से, उसको ईडी ने ठुकरा दिया है। मुख्यमंत्री के आग्रह को ईडी ने ठुकरा दिया है। वो ठुकराने के शब्द हम लोग इसलिए इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि मुख्यमंत्री ने तीन हफ्ते का समय मांगा था और ईडी ने जब आज दोबारा समन जारी किया है उसमें बाकायदा स्पष्ट कर दिया है डेट मेंशन करके कि 17 नवंबर को आप आ जाइए। 17 नवंबर जो डेट मेंशन किया गया है, जो फिर से एक तारीख तय की गई है मुख्यमंत्री के बुलावे का, उसके पीछे का भी आप समझिए कि जिस तरीके से मुख्यमंत्री को पहले ईडी ने समन किया और उसके बाद तीन तारीख से लेकर के 15 नवंबर तक, यानी कि स्थापना दिवस जो झारखंड का है 15 नवंबर, उस दिन तक का जो कार्यक्रम मुख्यमंत्री ने सार्वजनिक किया, तो उसके बाद जो है बुलाया गया है।
बाद बुलाया है।
मतलब कि मुख्यमंत्री को भी एक मैसेज ईडी ने दे दिया है कि भाई देखिए, आप जो चाह रहे थे कि आपको जो राहत मिले और आपका जो पहले से तय कार्यक्रम था उसमें हम लोग किसी तरीके का बाधा नहीं बनना चाहते हैं। आपका पंद्रह तारीख तक का जो कार्यक्रम है, चाहे झारखंड के अंदर हो, झारखंड के बाहर जाने का हो या फिर स्थापना दिवस का कार्यक्रम हो, उसके एक दिन को छोड़ करके, माने पंद्रह तारीख को आप कार्यक्रम कीजिए, सोलह को आप रेस्ट ले लीजिए, सत्रह को आप दोबारा आ जाइए।
हम्म
और हालांकि ये दोबारा समन है, आपका जो सवाल था कि क्या अब आख, आखिरी समन होगा, नहीं तो ऐसा नहीं है।
ये आखिरी समन है,
आ, तीन समन जो है प्रावधान है कि तीसरा समन भी जाएगा अगर मुख्यमंत्री दूसरे समन पर नहीं जाते हैं तब।
तब तो क्या ये जाने की संभावना है इस बार?
अगर हो अब ये मुख्यमंत्री पे डिपेंड करता है। हो सकता है कि मुख्यमंत्री के पास अधिकार है कि मुख्यमंत्री एक फिर से
नहीं, मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी का जो रुख है, जो कार्यकर्ता का, उसे देखकर क्या लग रहा है कि क्या वो 17 को जो बुलाया गया है उसमें जाएंगे?
नहीं, नहीं बिल्कुल जा सकते हैं। पार्टी के रुख तो आपने पहले ही कहा कि जिस तरीके से झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकर्ता नेता आंदोलनरत हैं, जिस तरीके से मुख्यमंत्री ने अपने भाषणों में जब कार्यकर्ता को मालूम चला कि भाई मुख्यमंत्री को ईडी ने समन कर दिया है और मुख्यमंत्री कार्यालय जब jmm के कार्यकर्ता पहुंच गए तो मुख्यमंत्री ने उस दिन ही कहा था कि भाई अगर सबूत है तो हमको गिरफ्तार कर लो। और बहुत ही कड़े और तल्ख तेवर में मुख्यमंत्री ने ईडी के ईडी को मतलब कोट करते हुए उन्होंने कहा कि भाई अगर आपके पास सूचना है, आपके पास पर्याप्त सबूत है तो आप गिरफ्तार कीजिए, समन क्या भेज रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो प्रावधान है, जो कानूनी प्रावधान है, उसको फॉलो किया गया। ये दूसरी तरफ बाकायदा बाका
लेकिन जिस तरह से लगातार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बोल रहे हैं कि अगर आ, हम कोई ग, कुछ गलती किए हैं तो हमको गिरफ्तार कर लीजिए, गिरफ्तार कर लीजिए, तो इससे तो साफ लग रहा है कि वो ईडी के फिर से सम्मन किए जाने के बाद भी नहीं जा सकते हैं।
नहीं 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 यही जवाब मैं आपको दे रहा था सनी कि एक तरफ वो अपना जो पॉलिटिकल बयान है, जो अपने कार्यकर्ताओं को संदेश देना है, वो तो दे ही रहे हैं, लेकिन दूसरे तरफ जो कानूनी प्रावधान है उसको भी फॉलो कर रहे हैं। बाकायदा उसी दिन उनका एक वकील गया सीएमओ से, वो बाकायदा एक एप्लीकेशन दिया गया कि चूंकि मुख्यमंत्री व्यस्त हैं, उनका कार्यक्रम है, तो तीन सप्ताह को उनको राहत दिया जाए। तो अब जब फिर से समन दे दिया गया है और 17 को बुलाया गया है, तो हो सकता है कि मुख्यमंत्री एक तो दो दो विकल्प है उनके पास। एक कानूनी जो विकल्प है वो एक ये है कि उनको जान, जाना है ईडी दफ्तर और जो भी सवाल किया जाएगा उसका जवाब देना है। दूसरा विकल्प है कि वो फिर से एक नोटिस दें जाकर के ईडी के पास, फिर से अपने वकील के माध्यम से, मेल के माध्यम से वो दें कि भाई
तो क्या इस सम्मन से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मुश्किलें बढ़ेगी
देखिए मुश्किलें तो बढ़ी हुई हैं, इसमें बढ़ेंगी जैसी कोई कोई बात नहीं है, लेकिन <coughs> सुप्रीम कोर्ट से जिस तरीके से इनको राहत मिली है, कई सारे संकट मुख्यमंत्री के आसपास हैं, उसमें से कुछ संकटों पे अभी फ़िलहाल तो इनको राहत दिखती हुई मिल रही है।
और बढ़ेंगी?
खास करके जो हाई कोर्ट में जो सुनवाई हो रही थी वो तो एक तरीके से बंद हो गया है, लेकिन बावजूद इसके जो अवैध खनन का जो मसला है, मनी लॉन्ड्रिंग का जो मसला है, जो ईडी जिस तरीके से जांच कर रही है, उस जांच में कोई रुकावट होना नहीं है, वो जांच कंटिन्यू चलते रहेगी। तो फिलहाल मुश्किलें तो हैं ही, ऐसी कोई बात नहीं है कि मुश्किलें एकदम से थम सी गई है। सिर्फ हाईकोर्ट का जो मामला है, हाईकोर्ट में जो सुनवाई चल रहा था उसको जो है सुप्रीम कोर्ट ने यह कहते हुए उसको खारिज कर दिया है कि ये सुनने लायक नहीं है। उसको बोला गया कि भैया जनहित का मसला नहीं है, इस तरीके का कोई इसमें बात नहीं, आप कोई फैक्ट्स नहीं दिए, जो याचिकाकर्ता का जो इतिहास है वो नहीं दिया गया है, वकील का जो इतिहास है वो नहीं दिया गया है।
तो बिल्कुल जो दर्शक अभी हमारे साथ जुड़े हैं, एक बार फिर हम उन्हें बता दें कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की मुश्किलें एक बार फिर बढ़नी शुरू हो गई है, क्योंकि ईडी ने एक और सम्मन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को किया है और 17 तारीख को हर हाल में ईडी कार्यालय पहुँचने को कहा गया है कि चूँकि आपको पता है कि जो पहले से जो मामला चला आ रहा है अवैध माइनिंग का, मनी लॉन्ड्रिंग का, कई तरह का, हालाँकि ये जो पूछताछ का है ये शायद अवैध माइनिंग का ही, अवैध अवैध माइनिंग का।
ये पूरा का पूरा मामला अवैध माइनिंग का है और मुख्यमंत्री इसमें कोई आरोपी नहीं है।
हम्म
इसमें सिर्फ कुछ क्वेरी करना है। जिस तरीके से रवि केजरीवाल से जो पूछताछ हुई थी उसमें जो नाम आया और जो बाकायदा बोला गया कि भाई पंकज मिश्रा और इन सब लोगों के बीच में जो कलेक्शन होता है वो प्रेम प्रकाश होते हुए अमित अग्रवाल तक जाता था।
हम्म
और चूंकि पंकज मिश्रा, प्रेम प्रकाश, अमित अग्रवाल ये सारे के सारे लोग जो है आज ईडी के गिरफ्त में हैं, तो ऐसे में ये सारा जो कनेक्शन है वो जो रवि केजरीवाल ने कहा कि सीएम तक जा पहुंचता है, तो उसको वेरीफाई करने के लिए, क्रॉस क्वेश्चनिंग करने के लिए बुलाया होगा, आरोपी नहीं बनाया है। इसके पहले भी आप देखे होंगे कि सोनिया गांधी, राहुल गांधी से भी पूछताछ ईडी कर चुकी है, तो मुख्यमंत्री भी जाएंगे, इसमें कोई ये नहीं है। मुख्यमंत्री, आपको याद होगा कि जिस दिन सीएमओ मुख्यमंत्री आवास में जो बैठक हुई थी, बैठक के बाद सारे लोग ये बोल रहे थे कि अभी फिलहाल नहीं जाएंगे, लेकिन ईडी से डर थोड़े रहे हैं, ईडी के सवालों का सामना करेंगे और वो जाएंगे ही।
हम्म तो बिल्कुल इसके पीछे उन्होंने तर्क भी दिया था कि उनका जो कार्यक्रम था, जो शेड्यूल था, वो पहले से तय था। जिस दिन ईडी दफ्तर में उन्हें बुलाया गया था उस दिन उनका रायपुर में कार्यक्रम था, उसके बाद आए, उसके बाद लगातार चतरा, पलामू, आज जो है पाकुड़ में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का सरकार आपके द्वार का कार्यक्रम था और उस कार्यक्रम में भी उन्होंने अपनी उपलब्धियां गिनाई। हालांकि ईडी पर जो है बहुत कम हमलावर दिखे आज, लेकिन कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि अब जो फिर से दोबारा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को समन किया गया है, तो जो आक्रोश पहली बार जब समन किया गया था तो देखने को मिला था, तो फिर से जब समन किया गया है और उसके बाद अब क्या कुछ होगा ये भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। लेकिन आपको यहाँ पर ये बता देना बेहद ज़रूरी है कि क्योंकि इस बीच कल आप सबको पता है कि कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है और ये कैबिनेट की बैठक इसलिए बुलाई गई है कि ताकि ग्यारह तारीख को विशेष सत्र बुलाया जाए और विशेष सत्र में क्या होना है ये सब आप सबको पता चल गया है कि उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर स्थानीय नीति पास होना है और ओबीसी आरक्षण पास होना है। तो स्थानीय नीति जो झारखंड के का कहा जा सकता है कि बहुत बड़ी मांग है, जो यहाँ स्थानीय मूलवासी जो हैं वो लगातार मांग कर रहे थे कि उन्नीस सौ बत्तीस के खतियान के आधार पर जो है उन्हें पहचान मिले, तो वो पहचान अगर विधानसभा से पास हो जाती है और उसके बाद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी कार्यालय जाते हैं, तो आप समझिए कि जो पहले पहला जो जुटान था उसके बाद दूसरे दिन जब मुख्यमंत्री पहुंचेंगे तो हो सकता है कि वो ज़्यादा आक्रोश देखने को मिले। संजय,
नहीं, वो तो दिखेगा, जाहिर सी बात है कि एक तो मुख्यमंत्री हैं, दूसरी बात एक पार्टी जो कि झारखंड में बहुत जनाधार है और उसके वो एक तरीके से सर्वे सर्वा हैं, गुरुजी अध्यक्ष हैं, लेकिन बावजूद इसके वो कार्यकारी अध्यक्ष भी हैं और अब बड़े चेहरे के तौर पे न केवल झामुमो में बल्कि पूरे महागठबंधन में अगर देखिएगा सनी तो हेमंत सोरेन सबसे लोकप्रिय और एक्सेप्टेबल भी, मतलब कि महागठबंधन के नेताओं के बीच में जो है उनकी पैठ भी ऐसा नहीं है कि चार धड़े में महागठबंधन बटा हुआ है, चाहे झामुमो में चार ठो सेंटर बना हुआ है, इस तरीके की चीज़ें नहीं है।
हम्म मुख्यमंत्री अब बड़े चेहरे हो गए हैं।
तो अब 1932 आधारित अगर स्थानीयता जो विधानसभा से पारित होना है, संख्या बल इनके पास है और अगर संख्या बल साथ रहा सदन के अंदर तो पास भी हो जाएगा, पारित भी हो जाएगा। तो उसके बाद जो आप जो चीज़ें आप सोच रहे हैं कि हो सकता है कि उसके बाद जो अभी तक जो भीड़ देखने को मिल रही थी, हालांकि अभी बहुत ज़्यादा भीड़ देखने को वैसी भीड़ जो रांची में नहीं पहुंच पाई जिस तरीके से अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को ईडी ने समन किया, <coughs> समय कम मिला, तो हो सकता है कि वो भीड़ देखने को मिले, बिल्कुल।
समय कम मिला हालांकि उसके बाद लगातार राजभवन के पास प्रोटेस्ट होते रहा और जिस तरह से जो नेता हैं, जो सरकार में मंत्री हैं, उनका जो जुबान बदला है, जो भाषा का स्तर जिस स्तर तक गया है, तो लग रहा है कि अब एकदम मुकाबला आमने सामने का है।
जो भाषा नहीं नहीं बिल्कुल वही बात मैं जो बोल रहे हैं सनी आप कि ठीक बात है कि अब जो भाषा का जो स्तर गिरा है, खास करके आप देखिएगा कि झारखंड कांग्रेस के जो कार्यकारी अध्यक्ष हैं बंधु तिर्की, उनका मिथिलेश ठाकुर जो हेमंत सोरेन के कैबिनेट में मंत्री हैं, उनका खुद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने जिस तरीके से बीजेपी कार्यकर्ताओं को चिन्हित करने को लेकर के बाकायदा एक संदेश दिया कि भाई जो जो लोग जा रहा है भाजपा के आंदोलन में, भाजपा के धरना प्रदर्शन में, उसको चिन्हित करो। तो एक ऐसे लोग जो कि संवैधानिक पद पे बैठे हुए हैं, संविधान का शपथ लेकर के,
कई कई लोग तो अब ये भी बोलने लगे हैं कि शुरुआत हमेशा से हेमंत सोरेन की तरफ से ही होती है। आपको याद होगा कि एक निजी समाचार पत्र में बात करते हुए मुख्यमंत्री ने भोजपुरी को डोमिनेटिंग लैंग्वेज कहा था और कहा था कि ये लोग हमेशा गाली देकर जो है छाती पर चढ़ते आए हैं। और उसके बाद आप देखें कि भाषा को लेकर किस तरह से झारखंड में आंदोलन हुआ और ये भी जिस तरह से बीजेपी के खिलाफ एग्रेसिव हुई है पूरी पार्टी, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मंच लगाकर अपने द्वार के सामने बोले और उसके बाद बंधु तिर्की बोले, मिथिलेश ठाकुर बोले, जगन्नाथ महतो बोले, तो वो शुरू करते हैं और उसके बाद उनके पीछे जो है पूरा लॉबी शुरू हो जाता है,
बिल्कुल। और ये, ये होता क्या है कि घर का मुखिया अगर दूसरे दिशा में चलना, हाँ, तो बाकी के जो बच्चे हैं जो, तो उनको तो वो तो अपने बड़ों को ही फॉलो करेंगे, वो तो बोला ही जाता है।
साहस मिल जाता है दूसरों को।
तो ये जो सारी चीज़ों को अगर आप देखेंगे, दर्शक भी जो देख पा देख रहे होंगे, समझ रहे होंगे, उसका असर देखने को मिलेगा। अगर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी दफ्तर जाते हैं, वैसे तो ज़्यादातर उम्मीद यही है कि हो सकता है कि फिर से एक एप्लीकेशन दे दिया जाए ईडी दफ्तर कि भाई जो कुछ दिन का और हमको ये दिया जाए।
उनके पास एक मौका है अभी।
इस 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 बीच वो कोर्ट भी जा सकते हैं।
हम्म।
इस बीच कोर्ट जाने का भी उनका एक रास्ता है। अगर कोर्ट से अगर उनके समन पे रोक लग जाए, हालाँकि कोर्ट से बहुत ज़्यादा राहत मिलने जैसा उम्मीद नहीं है, लेकिन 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 वो जा सकते हैं, उनके पास अधिकार है।
हम्म। नहीं, सुप्रीम कोर्ट से तो अभी राहत मिली है, तो हो सकता है कि आगे मिले।
ईडी के समन के खिलाफ वो कोर्ट में भी अपील कर सकते हैं।
हम्म।
तो देखिए होता क्या है, लेकिन भीड़ जुटेगी जिस तरीके से हेमंत सोरेन इन सारे चीज़ों को पॉलिटिकली बता रहे हैं और बाकायदा उनके एक्ट से उनके जो मानने वाले लोग हैं, चाहने वाले लोग हैं, वो ये समझ भी रहे हैं कि ये जो हेमंत सोरेन के साथ हो रहा है, उनको कहीं ना कहीं उनके चाहने वालों समर्थकों को ये लग रहा है कि भाई इनके साथ गलत हो रहा है।
हम्म।
तो इस पूरे लड़ाई को जो कि जो भाजपा के लोग हैं वो उसको कानूनी बता रहे हैं, लेकिन हेमंत सोरेन और उनके साथी जो दल हैं वो इसको पूरी पूरी लड़ाई को जो है पॉलिटिकल बता रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसका असर देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि हेमंत सोरेन जब जाएंगे ईडी दफ्तर तो पूरा सन्नाटा रहेगा। इन सारे बातों का असर होगा, चाहे वो ये जो विधानसभा से जो पारित होगा उन्नीस सौ बत्तीस ओबीसी का जो आरक्षण बढ़ाने का जो है, उसके अलावे इन जो मंत्रियों के द्वारा जो भाषणबाजी हो रहा है, मुख्यमंत्री ने जो अपील किया है, तो जो उनके चाहने वाले लोग हैं जुटेंगे ही, ये कोई सामान्य सी बात है।
तो बिल्कुल आगे क्या होता है ये देखना होगा। चूँकि कहा भी जाता है कि राजनीति और खेल में अंतिम समय में पासा जो है पलट सकता है। आप सभी को पता है कि पाकिस्तान जो है अब, अब वो फिर से शामिल हो चुका है और अब इस मामले में क्या होगा ये भी देखना बड़ा दिलचस्प होगा। और इंतज़ार करना होगा 17 तारीख तक, या हो सकता है कि उससे पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कुछ और अपने तरफ से निर्णय ले, या तो कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाएं या फिर से समय मांगे, और ईडी फिर समय देती है या फिर नहीं देती है। लेकिन फिलहाल इससे ज़्यादा सबकी निगाहें ग्यारह तारीख को टिक ग्यारह तारीख पर टिकी है, जब झारखंड विधानसभा में 1932 का खतियान और ओबीसी का जो आरक्षण है उस पर जो है पेश होगा, पास होगा।
पेश होगा।
अब क्या होता है देखिए। शुक्रिया।